आज मैं इस वीडियो में दिखाऊंगा कि डैमेज बैटरी को किस तरह से इमरजेंसी लाइट बनाया जाता है। देखिए, मेरे पास बहुत सारा डैमेज बैटरी है जो मोबाइल में नहीं चलती। तो मैंने एक कैबिनेट लिया, देखिए कैबिनेट के इस साइड होल करके मैं चार्जिंग पोर्ट लगा दिया। ये देखिए, जियो का जो पोर्ट है उसको बिठा दिया और थोड़ा सा गम दे के उसको फिटिंग कर दिया। और इसके ऊपर मैं तीन एलईडी फिटिंग करूँगा और इस तीन एलईडी इतना लाइट देगा कि एक इमरजेंसी के लाइट के जैसा ही काम करेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। चलो इस तीन एलईडी को फिटिंग कर लेते हैं। step by step फॉलो करो, काम बन जाएगा। आप भी घर पे बना सकते हैं ये लाइटें। देखिए मैं किस तरह से कर रहा हूँ। मैंने तीनों एलईडी को यहाँ पर फिटिंग कर लूँगी। थोड़ा सा गम दे दिया, वो अच्छी तरह से चिपक जाएगी, गम दे, गम के ऊपर बैठ जाएगी। चलो देखिए, मैं जो जियो का सॉकेट था, पोर्ट था, उसको फिटिंग कर लिया। इसके बाद यहाँ पर एक मैंने रेगुलेटर लगा दिया जो लाइट को बढ़ाया जाए और कम कम करे किया जाए, इसलिए मैं रेगुलेटर लगा दिया। और एक देखिए कुछ भी नहीं है, सिर्फ रेगुलेटर और दो डायोड है। डायोड इसलिए दिया कि बैटरी ना फूले इसलिए, और एक एलईडी बल्ब लगा दिया कि चार्जिंग कनेक्ट होने पर वो लाइट दिखाई, और कुछ नहीं है। देखिए ध्यान से आप भी कर सकते हैं घर पर। ये देखिए मैंने दो लाइट, दो डायोड दे दिया। डायोड दिया इसलिए कि बैटरी ना फूले और करंट वापस ना जाए, इसलिए मैंने एक डायोड के ऊपर और एक डायोड लगा दिया। और इसके बाद एक रेजिस्टेंस दिया थोड़ा सा, वो जो चार्ज, चार्जर का रेजिस्टेंस और एलईडी रहता उसको खोल के यहाँ पर फिटिंग कर दिया। वो इसलिए फिटिंग किया कि चार्ज हो, होगा या नहीं होगा वो लाइट पर शो करेगा। चार्ज होगा तो लाइट पर दिखा देगा। मैं इस वीडियो में फिर से एक बार दिखा दूंगी आप लोगों को। चलो पॉजिटिव को लगा लिया, फिर से ये नेगेटिव भी लगा लिया।
नेगेटिव को एलईडी पर नेगेटिव पर जान सोल्डरिंग कर रहा हूँ। मेरे पास बहुत सारी बैटरी है, लेकिन एक बैटरी का पॉइंट पहले से किया हुआ है। चलो इस बैटरी को लगा लेते हैं, ये भी बढ़िया काम करेगा, चलेगा। थोड़ा सा यहाँ पर ग्लू दे दिया, ग्लू गम दे दिया। चलो इसके ऊपर बैटरी को बैठा लेते हैं। बिठाने के बाद देखिए ये कनेक्शन बहुत अच्छी तरह से ध्यान से देखना पड़ेगा, नहीं तो गड़बड़ हुई तो प्रॉब्लम आ जाएगा। पॉजिटिव को पॉजिटिव लाइन पर दे दिया डायरेक्ट वाला, और नेगेटिव को नेगेटिव पर देख दिए। यहाँ पर देखिए ये मैंने सोल्डर कर दिया। इसके बाद यहाँ पर एक देखना है कि जो नेगेटिव वायर है, जो नेगेटिव का नेगेटिव है वो अलग-अलग कर लेना चाहिए। नेगेटिव को एक तरफ और पॉजिटिव को एक तरफ करके यहाँ पर पॉजिटिव को रेगुलेटर पर सोल्डर करना पड़ेगा। ये देखिए मैं किस तरह से कर रहा हूँ। पॉजिटिव को रेगुलेटर पर सोल्डर कर दिया और नेगेटिव को टिप को भी लगा लिया। चलो एक बार चेक कर लेते हैं इसको। बैटरी भी आज चार्ज नहीं है, थोड़ा सा है। चलो एलईडी जल रही है, एक बार चार्ज करके देखता हूँ कि चार्ज हो रही है कि नहीं। एम्पियर भी ले रही है। मेरा पावर सप्लाई में देखा कि एम्पियर ले रही है, एलईडी भी जल रही है यहाँ पर। थोड़ा सा मैं इस एलईडी को ग्लूगम दे रहा हूँ और चार्जिंग पोर्ट को भी। चार्जिंग पोर्ट को इसलिए अच्छी तरह से दे रहा हूँ क्योंकि ये निकल ना आए। मैं पहले से फेविक्विक दे दिया था, फेविक्विक देने पर भी मैं फिर भी ये ग्लूगम दे रहा हूँ। अरे यार बैटरी पर नहीं दिया। चलो बैटरी का, बैटरी को भी ग्लूगम से चिपक देता हूँ। ग्लूगम ना दिया तो ये हाथों से गिरा तो बैटरी खुल जाएगा, बैटरी हिलेगा। चलो इसको ग्लूगम दे दिया, अब नहीं हिलेगा।
इसको अच्छी तरह से स्क्रू को फिटिंग कर लूँगी। साइड साइड पर दोनों स्क्रू है। चलो इसको ऊपर कवर को लगा लेते हैं। मैंने लगा लिया। चलो एक बार चेक कर लेते हैं चार्ज हो रही है कि नहीं और एम्पियर कितना ले रही है वो भी देखूँगी। मैं एक बार फिर आप लोगों को दिखाऊँगी कि ये लाइट किस तरह से दे रही है। ये देखिए, जितना बढ़ाऊँगी उतना ज़्यादा लाइट देगी। एक कैमरा पर कैप्चर नहीं कर पा रही है लाइट को। ज़्यादा लाइट पड़ रही है तो कैमरा कैप्चर नहीं कर रही पा रही है। देखिए इस तरफ मैं मोड़ दिया। अब देखिए ये थोड़ा सा दिया, देखिए फुल कर दिया तो कितना लाइट आ रही है। थोड़ा चार्ज होने दो। मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर देना भाई। मैं नया नया वीडियो बना रहा हूँ, सपोर्ट करो यार। Thank you for watching this video.